Hello Champions, Welcome to Fantasy Crickball The 100 Women's Match No.29 जो की खेला जाने वाला है All Invincible vs Trent Rocket के बीच में 21th of August को साड़े साथ बज़े ये मुकाबला scheduled है कौन मैच में जीतने वाला है क्योंकि लास्ट अगर हम बात करें guys Trent Rocket back to back 2 match जीत के आ रही है वहीं बात करें All Invincible की तो back to back 2 match हार के आ रही है और यहाँ पर अपना 200% देना चाहिए और इस माच को जीतना चाहिए तो इस माच में कौन से खिलाड़ी आपको दिलाने वाली है जादा पॉइंट, M.Cup, C.E.P.C.E.L.A.N.A.K.E.G. या बात कर लें Cyber या B.Smith किस के साथ हमें Captain और Voice Captain जाना सेफ रहने वाला है सारी बते डीटेल में करेंगे लेकिन गाइस देखो सबसे पहले चैनल मिलना है हो तो चैनल को कर लो Subscribe, Bell notification को on कर देना, इसके साथ इसाथ giveaway special वीडियो है तो मैं वीडियो के बीच में आपको पताऊंगी कि आपको क्या करना है तो easy question आएंगे, दोनों का जवाब सही देना है, कोई condition नहीं रहने वाली है सही है और सबसे पहले जवाब दो और daily पैसे बनाओ इसके अलावा आपको telegram का member होना ज़रूरी है क्योंकि आप सबको पता है, जो हमारी final team आती है यहाँ पर मैं आपको इस match की complete analysis को देने वाली हूँ कैसी pitch होगी, किसको favor करेगी, क्या stats है, दोनों team होगी, क्या होगी, playing 11 इसके साथ Grand League में हमें किसके साथ जाना, small league के captain, वो इस captain की best choice क्या रहने वाली लेकिन जो final team आएगी, वो आएगी telegram पे उसके लिए आप सबको telegram में जुड़ना पड़ेगा, link description के साथ साथ comment box में pin है तो जाके join हो जाना, बागी मैं आगे बता भी देती हूँ, कैसे करना है आपको तो guys देखो, यहाँ पर आप नीचे option देखोगे, subscribe button का, पहले चैनल को subscribe करो उसके just उपर option होगा more, more यहाँ ऐसे लिखा होगा, आप more पे click करोगे, आपके phone में open होगा यह page आपको दिखेगी, यहाँ पर हमारे telegram channel की link, link पे करना है, click, click करते ही, आपके phone में open हो जाएगा मैं हमेशा वो बोलती हूगी, आप link से join ओ, link comment में भी इसलिए मैंने दिया है, कि आपको problem नहीं हो guys और आप सबको पहले तो thank you so much, इतना support करने के लिए guys, यहाँ पर अगर हम बात करें, जो हमारी women's लड़किया हर आज चाहे बात करें, WPL आ चुका है चाहे 100 men's के साथ 100 women's जिसके हम prediction आपको देने वाले, तो इसी तरह हर एच छेतर में लड़किया आगे बढ़ रही हैं, किसी ने कल comment किया था, मुझे बहुत पसंद आया था वो comment, तो guys इसी तरह का support और प्यार बनाए रखो, जिस तरह का women empowerment की बात है, बड़े का देश, बड बात करूं, बागी पेसर को यहां बहुत जबरदास मदद मिलती है, लेकिन किस पेसर को मिलने वाली है, और वो चलिए आगे बता देते हैं, लेकिन पहले देख लेते हैं, pitch starts, guys देखो, pitch पे ना, अभी तक women's के, अगर हम बात करें, अगर हम बात करें, सिब दो match खेले गए बात करें, लेकिन आगे देख लेते हैं, जो कुछ match खेले गए, इस pitch पे, किस तरह का match खेला गया, यह हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है, कि वहाँ पर किसको मदद मिली है, तो लाज जो match खेला गया है, यहाँ पर ओल इंविंसिबल वर्से लंडन स्पिरिट के बीच में, यह match में आप देखो, टोटल 11 विक्टे गिरी है, जिस पे से spinner को 5 विकेट मिली है, पेसर को 6 विकेट, तो मतलब यहाँ पर भी देखो, पेसर को जादा विकेट मिली है, एक और मैच देखेंगे, यहाँ पर गाई, लंडन स्पिरिट वर्से ओल इंविंसिबल के बीच, यह जो match खेला गया था, मतलब ओल इंविंसिबल इस match पे और इस match पे और इस match हार चुकिए, बहुत अच्छे आकड़िन नहीं है, लंडन स्पिरिट ने जीता था, 19 विक्टे गिरी थी, 19 में से 10 विक्टे आपकी मिली थी, स्पिनर को और 8 विक्टे मिली थी, पेसर को, तो यह चीज़ याद रख रहा है, और देखो गाईस, वैसे मैना हमेशा एक चीज़ मान दी, विमेंस के माच में स्पिनर हमेशा हावी रहती है, आप कभी किसी भी मैच को उठा क भी रही हूँ, कि आपके विमेंस के माच में जातर विक्टे आपकी स्पिनर लेके जाती है, और आगे वो भी बताने वाली हो कि किसकौन सी स्पिनर होगी, जो इस मैच में की प्लेयर बनने वाली है, तेकि सबसे पहले बात करेंगे, ट्रेंट रोकेट की प्लेइंग एसके लाब आप हर्मन के साथ जा सकते हो यहां से मैं देखो किसके साथ जाने वाली लास सीजन जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से योगधान दे रहे थी वह दतानी है तो यह सीजन मुझे कहीं भी दिखाई नहीं दिये जये गाडनर कैथ्रीन साइब ब्रंट आपको एक आपका विकेट निकाल के दे सकती हैं बॉलिंग सेक्षिन में एलाइना किंग बहुत सेफ ऑप्शन है और के गॉर्डन जो कि हर मैच में आपको एक विकेट कन्फर्म देके जाएंगी तो ये गाइस दो को मेरे चार मैंने बहुत जादा आपको मैंने सिर्फ चार प्लेयर यहां से बताएं जिनको आपको हर एक टीम में रखना है ठीक है बागी के एक्स्टर प्लेयर किसको लेके जाना है वो इस स्टाट्स आपको क्लियर करेगा इन सारे ख्लाड़ों के आखरी पांच मेकाबले के स्टाट्स तो इस स्क्रीन शॉट ले लो सबसे पहले बी स्मीट की बात करेंगे राइट हेंड़ बैटिंग राइट हम ओफिस पिन बॉलिंग आप देखो सत्तरा नेक वीके डरतालिस रन अठाएसा नेक वीके चॉसर रन आखरी के अगर आप पांच मैच में भी स्मीट ने परफॉर्मेंस दी है चाहे बैटिंग से चाहे बॉलिंग से और यही एक वज़ए है कि कैप्टन की सबसे सेफ ओप्शन हो जाती है लेकिन यहाँ पर सामने वाले टीम में जब आपके पास M-Carp होने वाली है तब मामला फसने वाला है कि किसको गैप्टन मराया जाए तो वो तो आपको आपको आगे बताई देंगे लेकिन ली की बात कर लेते हैं दो गाई देखो ली यहाँ पर एक दो मैच में अच्छी पारी खेली है देखो बेटिंग से हर मैच में पॉइंट दिलाएंगी कंफर्म दिलाएंगी हर्मन प्रीत को ग्यारे तीन वाइस पांच हर्मन के साथ मैं ऐसा नहीं हर्मन बहुत ही गजब की खिलाडी है लेकिन जो यहां मौका उतना मिल नहीं रहा है और जब गिणदे उतनी नहीं मिलने वाली है तो फिल देने का कोई मतलब ने है साथ आप जा सकते हैं यहाँ पर कैथरीन अच्छी परफॉर्मेंस दे सकती हैं अलागी आखरी पांच बेसे सिर्फ अभी तक एक विकेट मिला इन्हें यहां एलायना किंग मस्ट पिक जो रहने वाली है में तरफ से राइट अम लेगी स्पिन्ट को विकेट मिलेगा वह पहल कंसिस्टेंसी के साथ ऐसा कोई मैच नहीं है जहां पर गॉर्डन को विकेट नहीं मिली है तो आप दोको इस एक ही टीम से आपके पास गॉर्डन एलाना किंग और बी स्मिट यह तीन स्पिनर निकल के आ चुकी हैं जो की विकेट टेकर हैं हर मैच पिकेट ले रही है और य यहां पर बात करें मिडिल ओर में अलाना किंग काथरीन साइवरवन के गॉर्डन बी समिट टेथ में बॉल करेंगी बी समिट स्टोन हाउस अलाना किंग के गॉर्डन तो देखो बॉलिंग ओर्डर यही रहने वाली है जाद़ कोई चेंज यहां नहीं होगा यहां पर बात तीग जब की पर्फॉर्मस देती है बेटिंग से कैपसी बेटिंग बॉलिंग दोनों से पर्फॉर्मस देंगी यहाँ पर एम काप देखो वह फास्टर है जो हर मैच भी विकेट निकाल के जाएगी और यहां पर सॉल्फिल्ट यहां पर सॉल्फिल्ट भी बहुत जबर दस इनके पास सामने वाले डीम के स्पिनर्स हावी है तो इनके पास पेसर देखो किस तरह के हैं एंडी क्लर्क ने भी लास्ट माच में अच्छा परफॉर्मस दिया था एंविलर्स को ड्रॉप करना है यहां पर आप देखो मैक डोनॉल्ट गे के साथ आप जा सकते हो तो इनक यह ड्रॉप नहीं कर सकते हैं चाहें पॉइंटे चाहें न दे क्योंकि यह वन साइडेड मैच को ले जा सकती हैं वो हिम्मत रखती हैं तो यहां बात कर लेते हैं सारे के लाड़ों के आखरी पांच मेकाबले के स्टाट्स की सबसे पहले आप स्क्रिंशॉट ले लो सूजी बेट्स की बात कर लेते हैं गईज देगो 13, 29, 24, 55 आप एक मैच छोड़ दो तो एवरेज देगो हर मैच में परफॉर्मेंस दे ही रही कंसिस्टेंसी के साथ विन्फिल्ड की बात करेंगे 3, 19, 41, 3, 2, 1 मैच छोड़ दिया जाए तो किसी मैच में कुछ खास देगे 3, 20, 1 मैं से लिएट संब्स देगे 3,000 इंडि लेते हैं पर लास्ट मैंच में, 30, 25, 25, 29, 1, 1, 2, 2, 7, 12, इंडिया एं, देगे 4, 2, 5, 7, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, प्यविग देगो 15, 2, 1, 2, 2, 3, 1, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 2 पर कम से कम दो विकेट काने वाली है इवा ग्रेयर और सोफी स्मिल ज्यादा प्रियॉरिटी दे सकते हो क्योंकि धरकी टीम से अगर आप एक स्पिनर रखना चाहते हो तो यहां पर इंके साथ जा सकते हो हलाकि कि हमारे पास कि psychologists प्रदी कम से कम डाल सकती है Smell को एक ही मैच में भी तक विकेट मिली है यहाँ पर हो सकता है विकेट मिली है लेकिन चांसेज बहुत काम है इंके All Under में ही ज़्याद अदम है Balling Order क्या रहने वाली है तो guys अगर हम बात करें और Invincible के Power Play में Ball डालेंगी Smell, M Cup, Andy Clark, Middle में Ball डालेंगी Smell, M Willers, Eva Gray, Andy Clark, M Cup और Mc Donald ये Death में Ball डालेंगी M Willers, Eva Gray, Shoffield और Andy Clark Shoffield को Death में Ball डालती है इसलिए विकेट मिलती है M Cup की जो खासियात है ने Power Play में विकेट चटकाने की तो ये दोनों फिलाड़ेंगो को आप रख लेंगी है मैंने पहले आपको बता दिया अगर दोनों टीमों की Head to Head मुकाबले की बात की जाए कि आपस में जब भिड़ती है तो किस तरह का होता है Match तो अभी दगो सिर्फ एक मैच हिला गया है और उस मैच को जीता है All Invincible ने ये चीज़ याद रखना कि recent कहानी कुछ भी हो लेकिन History यही कहती है जब Team में आमने सामने आई थी तो Over Invincible ने उस मैच को जीता था आप देख लो पांच विक्टों से जीता था Performance किसने किसने दी थी है आप देख सकते हो B Smith Flock थी Cyberbrand ने अच्छा performance दिया था 59 अल बनाया थे और यहां पर बात करें Sarah Glenn जो कि अब यहां है नहीं B Smith B Smith को यहां तीन विकेट मिली है तो B Smith और Cyberbrand बहुत ही यहां पर खास बन जाती है सामने वाले टीम से अगर हम बात करें M Cup के आप देखो 34 run 1 विकेट Smell को भी विकेट मिली है Eva Gray को यहां दो विकेट मिली है यह खासियत है यहां पर Suji Bates ने रन किया है Capsi ने रन किया है तो यहां पर देखो आपके performance जादा आई है लेकिन सामने वाले टीम से वही जो दो बड़े नाम है Natalie Cyberbrand और B Smith वो नाम आपको साब साब दिख रहे है तो Captain वो इस Captain के थोड़ा confusion रहने वाला है लेकिन match prediction क्या रहने वाला है कि इस match में बाजी कौन मारेगा और Mayor prediction थोड़ा हट करें इस बार Mayor prediction जाता है All Invincible को कि इस match को जीतने वाली है दोनों टीमों की recent form की बात की जाए तो यहाँ पर Trent Rocket अपने आखरी 5 में से 3 match जीती है वहीं बात करें All Invincible की तो अपने आखरी 5 में से 2 match जीती है और हम Indian है अमारा काम है कमजोर के साथ खड़ा होना तो यहाँ पर मैं खड़ी हो गई हूँ All Invincible को इस बार support करने वाली हो कि इस match में जीतेगी लेकिन गाइस सारा prediction एक पर जाएगा अगर हमारी fantasy team काम करके देगी तो इस match की best team क्या रहने वाली है देख लेते हैं और screenshot जरूर ले लेना बिकेट keeper में विनफिल्ड के साथ जाओंगी कोई option नहीं है मेरे पास यहाँ पर bedding section में काफी clash होने वाले मैं पहले बता दे रही हूँ काफी clash होगा है यहाँ पर सबकी team में सेम ही आएगी और लॉंडर में M-carp, Saivar, Shofford और Macdonald गे और balling section में आप Elana King, Gordon और S-smell ट्राइग कर सकतो यहाँ पर देगो अगर आपको थोड़ा सबसे हट के जाना है यहाँ पर ग्राइग के साथ जा सकते हो यह सबसे पेस्ट है जो मैंने आपको बताया है यह और सबसे safe option है लिकिन काइस दिखो यह तो मैंने बना दी small league की safety हमारी grand league option क्या रहने वाले अगर आप grand league में winning करना चाहते हो तो गाइस दिखो यहाँ पर grand league में आपको करना क्या है कोशिश करना है कि आपको 2-3 player फोड़े चेंज करने जैसे कि मैंने आपको बताया आप smells हर कोई लेके जाएगा सामने वाले टीम से आप gray को लेके आओगे तो more differentiator हो सकता आपका ठीक है इस तरह से कुछ एक आका changes आपको करने पड़ेंगे जो मैं आपको बाद में टेलीग्राम पर ही बता दूँगी हलाकि मैं आपके लिए चार option लेके आई हूँ और मैं confirm बता सकती हूँ यह चारो player इस match में जबरदस performance देने वाले हो और सबस्याद आपकी fantasy में point दिलाने वाले हैं आप देख लेना match के बाद बात करेंगे guys बागी आपको देखो सबको पता है कि मेरी final team I की टेलीग्राम चानल पर तो जिसने जिसने नहीं जोइन किया है आभी भी जा कि जोइन कर लो आप बता भी दिया मैंने link मिलेगा description के साथ साथ comment box में और आज का हमारा giveaway question ये रहने वाला है पहला कि player of the match कौन बने वाला और दूसरा question हमारा होगा कि इस match में most wicket taker ball है M cup होगी अब 20 में जल्दी जल्दी बताना शुरू करो सिर्फ और सिर्फ hashtag लगा देना all invincible इसके अलावा अगर बात करें all invincible versus 10 rocket ठीक है guys तो कुछ नहीं करना है आपको दोनों को इस्वाब देना है और hashtag use कर लेना है hope so guys आपको video बहुत पसंद आई होगी तो आज के लिए वस इतना ही हम जल्द मिलेंगे next match के पूरी prediction के साथ अगर आपको मेरा video पसंद आई होगा तो like और share करना नहीं बूलना है लेकि सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले करना है चाहर को subscribe अच्छे अच्छे comment करके बताने कि वीडियो कैसी लगी बाकी आप insta पे भी follow कर सकते हो